हर एस्पिरेंट की एक चाह होती है और वो चाह होती है सरकारी नौकरी की, लेकिन सरकारी नौकरी की राहों में कठिनाइयाँ बहुत होती हैं। सिर्फ बात तैयारी की नहीं है, बात सिर्फ जो है कंपटीशन को क्रैक करने की नहीं है। यहाँ पर बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है स्टूडेंट को, और उनमें से एक जो समस्या होती है, एक जो स्ट्रगल होता है, वो ये होता है कि कैसे वो अपनी तैयारी पर ध्यान दे पाएँ, खुद को आर्थिक रूप से मजबूत रखे। क्योंकि हमें सुनने में आता है बहुत बड़ी संख्या में स्टूडेंट जो है अपनी तैयारी को सिर्फ इसलिए बीच में छोड़ देते हैं क्योंकि उनके पास जो है धन की कमी होती है, आर्थिक रूप से जो है वो उतने मजबूत नहीं होते हैं। और इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए, इसी प्रॉब्लम को ध्यान में रखते हुए Testbook जो है स्टूडेंट की मदद करने की कोशिश करता है अपने Refer and Earn यानी रेफरल प्रोग्राम के जरिए। और आज हम रेफरल प्रोग्राम के बारे में ही एक खास मेहमान से बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Testbook डॉट कॉम में, और अब मैं आपको मिलवाता हूं हमारे आज के मेहमान से, अभिषेक जी से। अभिषेक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Testbook में।
Thank you sir for inviting me here.
तो अभिषेक जी, सबसे पहले बताइए कैसा लग रहा है आपको Testbook में आकर?
मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके और आपसे बात करके तो और अच्छा लग रहा है।
अरे सच में?
बिल्कुल।
तो अभिषेक जी, Testbook से आप कब जुड़े?
Testbook से मैं लास्ट ईयर ही जुड़ा था।
जी।
इनका जो प्रोग्राम है उसके बारे में मुझे अपने एक फ्रेंड के थ्रू पता चला और तब से ही मैं लाइक जुड़ा हुआ हूँ।
फ्रेंड के थ्रू आपने बोला कि आपको पता चला, कैसे पता चला? उन्होंने लिंक शेयर किया था या उन्होंने आपको कहीं बता दिया था कि Testbook जो है एक प्लेटफॉर्म है जो तैयारी कराता है, या कहीं यूट्यूब पर या फेसबुक किसी सोशल मीडिया पे देखा था?
अ, मेरे एक फ्रेंड जी फ्रेंड है, उन्होंने ही मेरे को बताया था कि Testbook में कुछ ऐसा प्रोग्राम चल रहा है जिसके through kind of like students को हेल्प मिलेगा और थोड़ा बहुत लाइक अर्निंग वगैरह भी कर सकते हो।
ओके, तो आपने उनका कोड यूज़ किया था?
अ, मुझे कोई कोर्स लाइक एज सच खरीदना नहीं था।
हाँ।
उन्होंने मुझे बताया कि बाकी जो तुम्हारी कम्युनिटी में जिनको तुम जानते हो, क्योंकि Testbook के कोर्सेज एक्चुअल में काफ़ी अफोर्डेबल है, तो इस वजह से अगर किसी को आप रेफ़र करते हो, किसी को बताते हो, तो वहाँ से एक छोटा सा इंसेंटिव मिलता है।
हम्म। जी, तो जब आपके फ्रेंड ने बताया कि एक ऐसा प्रोग्राम है जहाँ से आपके जो फ्रेंड अगर, अ, आपके कोर्स से जुड़ते हैं तो उनको डिस्काउंट मिलता है और आपको इंसेंटिव मिलता है, तो थॉट नहीं आया कि ऐसे बहुत प्रोग्राम चलते हैं, फेक होगा, कुछ नहीं मिलता?
हाँ, लाइक लगा, लेकिन जो बता रहे थे लाइक कौन आपको बता रहा है ये मैटर करता है, ठीक है।
हाँ।
तो जिन्होंने मुझे बताया तो उन्होंने मुझे बताया कि लाइक वो भी थोड़ा बहुत कर रहे हैं, तो इस वजह से मुझे लगा कि हाँ, अगर वो पर्सन कर रहे हैं, मीन्स जनरेट थोड़ा बहुत मेरे फ्रेंड कर रहे हैं, तो अ, मैं भी कर सकता हूँ।
वो भरोसा आ गया कि हाँ मिलेगा, जब इनको मिल रहा है तो मुझे भी मिल जाएगा। तो पहली बार आपने किसी को कैसे Refer किया? डायरेक्ट उनको मैसेज कर दिया या कहीं कम्युनिटी वगैरह पे डाला, किस तरह से आपने Refer किया?
अ, पहली बार मैंने उनको लाइक एक वेबसाइट के थ्रू Refer किया था। अ, मेरा थोड़ा सा लाइक वेबसाइट वगैरह में इंटरेस्ट है, गूगल वगैरह पे सर्च वगैरह करना, तो वहाँ से ही मैंने लाइक पहला जो referral था किया था।
हम्म हम्म हम्म।
students को एक इंफॉर्मेटिव ब्लॉग पोस्ट बना के कंटेंट लिख के मैंने पिच किया था।
तो आप बता सकते हैं कि जब आप एक साल पहले जुड़े थे, आपने जब पहली बार किसी को Refer किया था और वो आपके referral से जुड़े थे, तो उस समय आपको इंसेंटिव के रूप में आपको याद होगा कितना अमाउंट आपको मिला था एक referral पे? कुछ याद है आपको?
अगर बात किया जाए तो आई थिंक जो पहला referral था वो शायद सत्तर से सौ रुपए के बीच में ही रहा होगा।
ओके, सत्तर से सौ रुपए के बीच में जो है।
हाँ, मीन्स फर्स्ट दिन जब लाइक किसी ने इनरोल किया था तो पहला जो पेमेंट आया था वो यही था।
हाँ। अच्छा, जैसे आपने बताया कि जब किसी ने पहले बार एनरोल किया तो आपको सत्तर से सौ के बीच में एक अमाउंट आया, एग्जैक्ट अमाउंट आपको याद नहीं है।
बिल्कुल।
तो ये अमाउंट आपका हाल आ गया था कि भाई टाइम लगा था, पांच दिन, सात दिन, दस दिन, या हाल क्या अमाउंट आपका आ गया था?
उसी टाइम आ गया था, लाइक किसी ने इनरोल किया, इंस्टेंटली मेरे को ईमेल भी आया और Testbook के जो ऐप है वहाँ पे भी दिख रहा था कि ट्रांसफ़र हो गया, तो अकाउंट में जब मैंने चेक किया तो वहाँ पे भी आ गया था।
अच्छा, बैंक में आया था डायरेक्ट?
अ, उस टाइम पे पेटीएम का जो वॉलेट था वहाँ पे आता था।
हम्म, ओके ओके, मैं आपसे अब बात कंटिन्यू करूंगा। मैं यहाँ पर एक बार क्लियर कर दूं, मैं आपको कई बार बता भी चुका हूं ऑलरेडी कि पहले जो है आपका जो इंसेंटिव होता था वो पेटीएम वॉलेट में आता था, लेकिन अब हम जो है उसको डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं। आपके referral का प्रोसेस जो है वो बिल्कुल सेम है, बस डायरेक्ट बैंक अकाउंट में अमाउंट लेने के लिए आपको क्या करना है, उसी Refer and Earn सेक्शन में एक जगह ऑप्शन आता है इंटर योर यूपीआई आईडी, वहां पर बस आपको अपनी यूपीआई आईडी को एंटर करना है, वेरीफाई एंड सेव पर क्लिक करना है। उसके बाद जैसे ही आपका इंसेंटिव आएगा वो डायरेक्ट आपके बैंक में ट्रांसफर हो जाएगा। ठीक है, तो अभिषेक जी से बात कंटिन्यू करते हैं। अभिषेक जी, पहला अमाउंट तो आपका सत्तर से सौ रुपए के बीच में आया, लेकिन आपने कभी सोचा था ये अमाउंट जो सत्तर से सौ के बीच में है इतना बड़ा होगा कि इसका नंबर हजारों में पहुंच जाएगा कभी जाके?
अ, बिल्कुल, अभी रिसेंट का अगर मैं देखता हूँ तो डेली बेसिस पे लाइक वो रहता है लाइक 500 400 तो वीक में ऐसा आता है, तो मुझे लगता है कि हाँ like things are going good.
हाँ, मतलब डेली चार सौ पांच सौ रुपए आपके आते हैं इंसेंटिव से।
हाँ, मीन्स तीन चार लोग इनरोल कर लेते हैं तो उसका इंसेंटिव इतना बन जाता है।
ओके, तो तीन चार लोग मतलब इनरोल करना, आजकल लोगों को कन्विंस करना बहुत मुश्किल होता है किसी भी चीज के लिए, तो कैसे आप कन्विंस करते हैं कि तीन चार लोग डेली जो है इनरोल कर रहे हैं?
तो बेसिकली क्योंकि यूज़र को इन्फॉर्मेशन चाहिए और कुछ students हैं जो फाइंड आउट करते हैं लाइक कौन सा प्लेटफॉर्म मेरे लिए बेस्ट रहेगा, कौन सा लाइक मीन्स कहाँ से हम प्रिपेयर करें और एक अफोर्डेबल प्राइस में भी करें, तो वहाँ पे लाइक वैसे students को थोड़ा सा लाइक फाइंड आउट करना, वैसे लोगों को हेल्प करना कि लाइक तुम्हारे बजट के हिसाब से और तुम्हारे हिसाब से like they can be the best teachers.
हाँ।
Okay.
ठीक है। तो ये आप स्टूडेंट को कैसे इन्फॉर्म करते हैं या कैसे हेल्प करते हैं? वीडियो बनाते हैं या ब्लॉग वगैरह लिखते हैं, कैसे आप बताते हैं स्टूडेंट को?
अ, मेरा थोड़ा सा लाइक सोशल मीडिया और वेबसाइट वगैरह में इंटरेस्ट है, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया, तो मैं कंटेंट वगैरह लिखता हूँ, ठीक है, और वहाँ से ही मैं लाइक students को पिच करता हूँ कि like you can like purchase, और आप बोल सकते हो कि हाँ ये एक अच्छा प्लेटफॉर्म हो सकता है।
हम्म।
कोई एज सच मैं उनको ये नहीं कहता कि लाइक ख़रीदो ही, मैं कहता हूँ कि like they are the best platform, ठीक है।
हम्म।
तो वो उनकी चॉइस होती है, उनको कहाँ जाना होता है, लाइक कौन सा उनके लिए बेस्ट हो सकता है।
तो अभिषेक जी, आपने बताया कि आपके जो है रेफरल से हर दिन लगभग तीन चार लोग जो हैं वो ज्वाइन करते हैं और आपको चार पाँच सौ रुपये का इंसेंटिव आता है। आज की तारीख में जहां पर लोगों को कन्विंस करना इतने कम समय में बहुत मुश्किल होता है, तो आप स्टूडेंट को कैसे कन्विंस करते हैं कि वो आपके रेफरल के जरिए जुड़े? क्योंकि बात सिर्फ रेफरल की नहीं है, अगर वो जुड़ रहे हैं तो उनका कोई मोटिव होगा, वो किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे या कुछ और कर रहे होंगे, तो आप कैसे उनको कन्विंस करते हैं कि डेली तीन चार लोग जो हैं वो जुड़ जाते हैं आपके जरिए?
अ, इसके लिए बेसिकली दो तीन तरीके हैं जिनके थ्रू मैं करता हूँ। पहला तो एक वेबसाइट के थ्रू जिसमें कंटेंट वगैरह लिखा, और कुछ students ना लाइक प्लेटफॉर्म भी फाइंड आउट कर लेते हैं, लेकिन थोड़ा सा वो कंफ्यूज रहते हैं लाइक ये ठीक होगा नहीं होगा, तो वहाँ पे थोड़ा सा उनको रिव्यू देना और उनको बताना कि लाइक ये प्लेटफॉर्म्स अच्छे हैं जिनके थ्रू आप कर सकते हो, तो वहाँ पे थोड़ा सा हेल्प हो, उनका हो जाता है।
हम्म।
और दूसरा सोशल मीडिया के थ्रू भी हम कर सकते हैं, जैसे व्हाट्सअप हो गया, ठीक है, उनको थोड़ा सा गाइड कर दिया, उनके कुछ पर्सनल डाउट्स है तो उनको हमने लाइक बता दिया कि लाइक आप ऐसे ऐसे मीन्स कर सकते हो, ठीक है।
जी, कॉल वॉल पे भी स्टूडेंट पूछते हैं कि क्या फायदा है, क्या नुकसान है, क्यों ज्वाइन करें?
हाँ, लाइक कॉल पे तो एज सच अभी नहीं किया, मैसेजिंग के थ्रू काफ़ी एक्टिवली, क्योंकि कॉल पे सभी से बात करना और वो मीन्स वो जो क्वेश्चन वगैरह कर रहे हैं कभी कभार हमें भी नहीं पता होता है, तो वहाँ पे थोड़ा सा हमें देखना पड़ता है कि लाइक क्या है एक्चुअल में, कैसे, हाँ, तो रिसर्च लगता है उनका आंसर करने के लिए।
हम्म। रिसर्च लगता है। जी, रिएक्शन कैसा था जब पहली बार आपके अकाउंट में सत्तर से सौ रुपए के बीच में जो भी एक अमाउंट था वो आया रेफर के जरिए, कैसा रिएक्शन था आपका?
रिएक्शन तो अच्छा ही था कि मीन्स ये भी एक तरीका हो सकता है अर्निंग के लिए।
अभिषेक जी, आप खुद स्टूडेंट हैं और स्टूडेंट लाइफ या एस्पिरेंट लाइफ जो होती है उसमें बहुत सारे स्ट्रगल्स रहते हैं और बेसिकली जितने भी गवर्नमेंट जॉब एस्पिरेंट होते हैं वो टीयर टू टीयर थ्री सिटीज़ जो होते हैं वहाँ से आते हैं और वहाँ पर एक यही दिक्कत होती है कि मिडिल क्लास फैमिलीज़ में कि बहुत समय तक जो है आप तैयारी बिना अर्निंग के नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपको आर्थिक रूप से भी सशक्त होना पड़ता है, क्योंकि पैसे जो है घर से आते हैं, हाँ आय के जो स्रोत है वो सीमित होते हैं।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
तो ऐसे में स्टूडेंट जो है वो अपनी प्रिपरेशन को या तो बीच में ही छोड़ देते हैं, या फिर अगर एग्ज़ाम क्रैक नहीं होता है तो वो अपने घर वापस चले जाते हैं। तो इन सब में ये जो प्रोग्राम है वो कैसे हेल्प कर रहा है स्टूडेंट की?
तो इस प्रोग्राम की वजह से जो बेसिक खर्चे होते हैं, जैसे नोटबुक लेना हो गया, कोई बुक लेना हो गया, तो वहाँ पे मुझे लाइक हेल्प मिलता है।
हम्म।
लाइक मुझे अपने पेरेंट्स से बोलना नहीं पड़ता कि लाइक मुझे ये बुक खरीदनी है, इसके लिए पैसे दे दो, मुझे ये नोटबुक चाहिए या फिर पेन लेना है, ठीक है, या फिर मुझे कहीं जाना है।
हम्म।
तो वो सही चीज़ें लाइक referral प्रोग्राम के थ्रू जो kind of pocket money होती है वो इसके थ्रू जनरेट हो जाता है।
हम्म। मतलब अगर कोई स्टूडेंट referral प्रोग्राम से जुड़ा है और उसका कम्युनिटी वगैरह या जो सर्कल वगैरह ठीक ठाक है, तो जब वो गवर्नमेंट जॉब के जो बेसिक खर्चे होते हैं, फॉर्म फिल करना या फिर एग्जाम सेंटर तक जाना, इन सारी चीज़ों के खर्चे निकाल सकता है।
बिल्कुल, लाइक क्योंकि सभी क- जैसे मेरा है लाइक काफ़ी लोगों को, मेरे फ्रेंड्स हैं जिनको pocket money मिलती है, लेकिन मेरे को लाइक पता था लाइक pocket money होती है, लेकिन मेरे घर में लाइक नहीं दिया जाता।
जी।
ठीक है, मीन्स ऐसा कोई सिस्टम ही नहीं है कि लाइक pocket money मिलेगा ये होगा, जो चाहिए तुम बोलो पेरेंट्स को, अगर उनको ठीक लगता है तो वो दिला देंगे, अगर उनको नहीं लगता है तो लाइक नहीं लाइक करेंगे।
क्या ज़रूरत है इसकी?
हाँ बिल्कुल।
आ, घर की बात करी, pocket money की बात करी, पेरेंट्स को पता है आपके कि आप ऐसे किसी प्रोग्राम से जुड़े हुए हैं?
हाँ, मीन्स जब थोड़ा बहुत लाइक खुद से चीज़ें किया, लाइक थोड़ा बहुत लाइक पेन वगैरह लिया या फिर नोटबुक वगैरह लिया या फिर अ, चीज़ें खरीदा, तो उनको लगा कि लाइक कहाँ से आ रहे हैं, तो वहाँ पे थोड़ा सा उनको मैंने बताया कि लाइक वेबसाइट के थ्रू Testbook का मीन्स referral प्रोग्राम है, क्योंकि उनको नहीं पता है लाइक चीज़ें referral क्या होता है, चीज़ें क्या होता है, तो मैं उनको बोलता हूँ कि हाँ वेबसाइट के थ्रू चीज़ें हो रही हैं।
समझा पाए या उनको ये तो नहीं लग रहा कि गलत तरीके से पैसे कमा रहे हो?
नहीं, मेरे एक बड़े भाई भी हैं, तो वो अगर वो कुछ कह देते हैं लाइक ठीक है तो ठीक है, तो उनको समझा पाना लाइक ईजी है, पेरेंट्स को थोड़ा सा मुश्किल है।
हम्म। जी। तो जब आपने मैंने आपसे पहले ही पूछा कि पहले referral से लेके अब तक का जो सफ़र है आपका बहुत लंबा रहा है, आपने इसके बारे में सोचा था नहीं सोचा था, मैंने ये भी आपसे पूछा है। इस जर्नी को आप आगे कैसे देख रहे हैं? आप कंटिन्यू करेंगे आगे, स्टूडेंट को जो है रेफर करेंगे, जोड़ते रहेंगे?
अ, बिल्कुल, अभी तो मेरा यही है कि लाइक जो अच्छे-अच्छे प्लेटफॉर्म्स है जहाँ से students को वैल्यू मिल सकती है या फिर बोल लो जहाँ से उनकी प्रिपरेशन अच्छे से हो सकती है, तो वैसे कोर्सेज को, वैसे प्लेटफॉर्म्स को प्रमोट किया जाए, students तक पहुँचाया जाए।
हम्म हम्म।
क्योंकि students लाइफ में उनको नहीं पता होता है, लाइक कुछ लोग लाइक स्कैम भी कर लेते हैं कोर्सेज के नाम पे, या फिर बोल लो चीज़ें लाइक गलत बता देते हैं, गलत वैल्यू शेयर कर देते हैं लाइक, तो वहाँ पे उनको लाइक इन्फॉर्मेशन देना, तो वहाँ पे मुझे लगता है कि लाइक अच्छा है और करना चाहिए।
हम्म।
कोई भी चीज़ हम करते हैं तो उसमें परेशानियाँ आती आती हैं, दिक्कतें आती आती हैं। आपकी अर्निंग हो रही है, ये बहुत अच्छी बात है इस प्रोग्राम से, लेकिन मुश्किलों का सामना भी करना पड़ता है किसी तरह का। स्टूडेंट के बिहाफ में ऐसे स्टूडेंट ने लिया, उन्होंने बाप को बार बार मैसेज कर रहे हैं, ये बताओ क्यों भेजा, या तो ऐसे कोई परेशानियों का सामना भी जब आपको लगता हो यार क्यों मैं जुड़ा हूँ, <laughs> ऐसा कुछ होता है?
नहीं अ, ऐसा कुछ अगर होता भी है लाइक मैं क्यों लूँ, ठीक है, मैं क्यों खरीद, तो मैं बोलता हूँ कि भाई तुम जाओ इन लाइक इनका यूट्यूब चैनल है, कुछ दिन आप देखो, अगर आपको लगता है लाइक हाँ मेरी हेल्प हो सकती है, तो वहाँ पे मैं बोलता हूँ अगर आपको लगता है कि हाँ मुझे कोर्स लेना चाहिए, इनसे मुझे अच्छे से समझ में आ रहा है, तो वहाँ पे मैं बोलता हूँ कि लाइक तुमको जब भी कोर्स लेना हुआ तो ये आप referral कोड या फिर कूपन कोड का यूज़ करो, तुमको थोड़ा सा डिस्काउंट मिल जाएगा और थोड़ा सा मेरे को भी बेनिफिट हो जाएगा।
हम्म।
कोई प्राइसिंग लाइक लाइक बहुत ज़्यादा बढ़ेगा नहीं, ये नहीं होगा, तुमको भी डिस्काउंट मिलेगा और मेरे को भी थोड़ा बहुत फ़ायदा होगा।
हम्म। जी। आ, जिनको आपने रेफ़र किया वो आपके कोर्स से जुड़ गए, उसके बाद उन्होंने भी इस प्रोग्राम का हिस्सा खुद को बनाया, वो भी आपकी तरह जो है डेली दो तीन लोगों को ज्वाइन करा रहे हैं, ऐसे आपके कोई साथी हैं?
अ, मेरा एक फ्रेंड है जिनको मैंने बताया था, इस जैसे मेरे फ्रेंड ने मेरे को बताया वैसे ही मैंने उनको भी बताया, तो उन्होंने भी लाइक थोड़ा बहुत अभी स्टार्ट किया है, तो थोड़ा बहुत वो भी रेफर कर लेते हैं, दो चार लोगों को इन्फॉर्म कर दिया तो उनका भी लाइक थोड़ा बहुत इंसेंटिव बन जाता है।
जिन लोगों ने परचेस कर लिया कोई भी कोर्स या पास या पास प्रो, उन लोगों के फीडबैक भी आते हैं आपको परचेस करने के बाद?
हम्म। हाँ, लाइक फीडबैक तो मीन्स अच्छे ही होते हैं, ठीक है, अगर कोई प्रिपरेशन कर रहा है, क्योंकि प्लेटफॉर्म्स तो लाइक अच्छा कंटेंट दे रहा है, ठीक है, तभी कुछ students है वो लाइक क्रैक वगैरह भी कर रहे हैं, बाकी उनकी साइड है लाइक वो प्रिपरेशन कैसे करते हैं, वो टाइम देते हैं, लाइक डेली क्लासेस वगैरह लेते हैं, अगर मॉक टेस्ट खरीदा या फिर कोई टेस्ट सीरीज ले रहे वो अटेंड कर रहे हैं, दे रहे हैं, तो वो अगर अपनी साइड से अच्छा कर रहे हैं, ठीक है, तो वो तो मीन्स अच्छा रिजल्ट ही मिलेगा।
हम्म। हम्म।
अगर अपनी साइड से अच्छा नहीं कर रहे, अगर लाइक ले लिया दो चार टेस्ट सीरीज दी फिर जाके स्किप कर दिया, तो उस तरीके से like they are cheating themselves also, ठीक है।
हाँ। मतलब वो तो चीज़ है क्योंकि आपको कोई भी कोर्स मिल रहा है या आपको कोई भी स्टडी मटेरियल मिल रहा है, पढ़ना तो आपको ही पड़ेगा, तैयारी तो आपको ही करनी पड़ेगी।
बिल्कुल।
आ, मैंने आपसे पहले ही पूछा था, आ, फिर से सेम ही सा सवाल है कि कैसे ये जो प्रोग्राम है स्टूडेंट को हेल्प कर रहा है, और बहुत से स्टूडेंट के मन में ये भी डाउट आता है, ऐसा तो नहीं है कि हम तैयारी के दौरान अगर इस प्रोग्राम से जुड़ते हैं तो हमारा तैयारी से फोकस ना शिफ्ट हो जाए?
अ, वहाँ पे मैं यही कहूँगा कि लाइक आपको कुछ अच्छा लगता है, ठीक है, आप जैसे कहीं पे खाना खाने गए, आपने कहीं पे समोसा ही खाया, तो आप बताते हो कि उसका समोसा मेरे को लाइक बहुत अच्छा लगता है, अगर तुझे लाइक कभी खाना हुआ या फिर दिल किया तो तू वहाँ पे जा सकता है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे ही अगर किसी को लगता है लाइक ये कोर्स बढ़िया है, ठीक है, और वो अपने फ्रेंड को बताता है, तो वहाँ पे उसको मीन्स अगर लगता है कि हाँ मेरे को लेना चाहिए, मेरे को अपनी प्रिपरेशन क्योंकि मेरा फ्रेंड कर रहा है, ठीक है, उसका कुछ अच्छा रिजल्ट आ रहा है, तो वो वहाँ पे लाइक परचेज करेगा, तो वहाँ पे आई थिंक मीन्स कर सकते हैं अच्छे से दोनों।
जी, तो एक आखिरी चीज़, आप सेशन ख़त्म हो उससे पहले स्टूडेंट को कुछ Testbook के बारे में और इस प्रोग्राम के बारे में बोलना चाहें तो।
Testbook का जो प्रोग्राम है रेफरल वाला वो अच्छा है और कोर्सेज वगैरह भी आप अपने हिसाब से देख सकते हो लाइक कौन से एग्ज़ाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो।
हम्म।
अगर आपको लगता है कि हाँ इनके कोर्सेज अच्छे हैं, ठीक है, मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जो मीन्स अच्छा कोर्स फाइंड आउट कर रहे हैं या फिर टेस्ट सीरीज़ वगैरह लेना चाहते हो तो उनको आप बता सकते हो कि लाइक आप ले सकते हो हमारे लाइक कोड के थ्रू या फिर आप परचेज करो और थोड़ा सा मैं अपने थ्रू डिस्काउंट भी दिला दूंगा और आप अच्छे से प्रिपेयर कर लो।
हम्म। जी, तो thank you so much Abhishek ji, अपना समय निकालने के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir.
तो ये थे अभिषेक जी जो Testbook के रेफरल प्रोग्राम से जुड़े हुए हैं और न सिर्फ ये खुद की बल्कि ऐसे स्टूडेंट की हेल्प कर रहे हैं जो सरकारी नौकरी की तैयारी करना चाहते हैं और तैयारी के साथ-साथ जो है वो एक अर्निंग भी कर सकते हैं खुद को आर्थिक रूप से सशक्त रखने के लिए, खुद को आर्थिक रूप से मजबूत करने के लिए। तो आप भी Testbook के रेफरल प्रोग्राम से जुड़ सकते हैं। कोई भी स्टूडेंट जो आपके कूपन कोड से या जो आपका जो कोड है उससे जुड़ते हैं उनको डिस्काउंट मिलता है और आप जो उन्होंने अमाउंट पे किया है उसका एक पोर्शन जो है इंसेंटिव के रूप में आपको दिया जाता है, जो डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में यूपीआई आईडी के माध्यम से भेज दिया जाता है। यूपीआई आईडी आपको रेफर एंड अर्न सेक्शन में जाके अपनी अपडेट करनी होती है। तो फिलहाल आज के इस सेशन को हम यहाँ पर खत्म करेंगे। बहुत जल्द आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक आप लोग हमारे साथ बने रहिए।